हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात करने जा रहे हैं किसकी? राजस्थान के इतिहास की। और राजस्थान के इतिहास को जी तोड़ मेहनत के साथ आप पढ़िए और पढ़ते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए प्यारे साथियों, ताकि आपके भविष्य में हमारे द्वारा कुछ पत्थर रखे जाएं या फिर कुछ ना कुछ इमारतें हमारे द्वारा गढ़ी जाएं। तो ये चीज़ें आपको क्या करनी है, हमारे साथ जुड़ने के साथ ही पहले तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, ठीक है, ताकि आपके भाई बंधुओं को भी फ़ायदा मिल सके। तो हम बात कर रहे थे किसकी? राजस्थान के इतिहास के। और राजस्थान के इतिहास में हमने क्या-क्या बातें की थी वो देखते हैं। क्या पढ़ा था पिछली क्लास में, देखिएगा प्यारे साथियों, पिछली क्लास में हम इसके बारे में पढ़ रहे थे भाई, देखिएगा थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ मैं पिछली क्लास का और पढ़ते हैं। रावल रतन सिंह के बारे में पढ़ रहे थे। रावल रतन सिंह के बारे में हमने जाना था कि इसका शासनकाल 1301 से 1303 तक इसका शासनकाल है। ये रावल शाखा का अंतिम शासक माना जाता है। 1540 में इसके शेरशाह सूरी का विद्वान था कौन? मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा एक रचना लिखी गई पद्मावत, और उसकी कौन सी अवधी भाषा में लिखी गई, इसका समर्थन करने वाले ये थे और इसका विरोध करने वाले ये व्यक्ति थे। चर्चाएं हमने पहले कर ली थी दो दो बार। पद्मावत को रूपकों का कहा जाता है, रतन सिंह को पद्मावत में क्या कहा गया है? मन कहा गया, तो चित्तौड़गढ़ को शरीर कहा गया, पद्मिनी को बुद्धि कहा गया, तो हीरामन तोते गुरु कहा गया, अलाउद्दीन खिलजी को क्या कहा गया? इस कहानी की माया कहा गया। और सबसे खतरनाक आदमी कौन? राघव चेतन। राघव चेतन को क्या कहा गया भाई? राघव चेतन को इस कहानी का तांत्रिक या शैतान कहा गया, ठीक है। इसके बाद हमने देखा था पूरी कहानी किस प्रकार से रतन सिंह की और पद्मावती की कहानी सुनी थी, इस प्रकार से वो लेकर आया था, तोता आ गया था, राजकुमार रावल सिंह ब्राह्मण से तोते ने खरीद लिया, ये सारी चीजें हमने प्राप्त कर ली थी। ये एक खेल में को जीत कर लाया था, किसको जीत कर लाया था भाई? पद्मिनी को जीत कर लाया था। उसके बाद हमने बात की थी मेवाड़ का शासक रतन सिंह, इधर से कहाँ का? अलाउद्दीन दिल्ली का शासक, और इसके पास कौन? राघव चेतन। किसके शरण में चला जाता है? अलाउद्दीन की शरण में चला जाता है, और अलाउद्दीन इसके ऊपर आक्रमण करता है। और ये देखिए गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर 6 से 8 महीने तक डेरा डालता है। 26 अगस्त को इसके अंतिम निर्णायक युद्ध होता है। 28 जनवरी को वो दिल्ली से रवाना होता है और कहाँ आता है? मेवाड़ की ओर आता है। यहाँ पर आज 6-8 महीने के बीच में सिसोदा ठिकाने का सामंत हुआ करता था, ठाकुर हुआ करता था लक्ष्मण सिंह। इसके द्वारा किससे, इस अलाउद्दीन खिलजी की सेना से युद्ध किया जाता है, जो अपने सात पुत्रों के साथ मारा जाता है। प्यारे दोस्तों कितने सात पुत्रों के साथ ये मारा जाता है लक्ष्मण सिंह, और ये सिसोदा ठिकाने का ठाकुर होता है। और ये उल्लेख हमें कहाँ से मिलता है? ये मिलता है हमें कुंभलगढ़ प्रशस्ति से मिलता है भाई, कुंभलगढ़ प्रशस्ति उल्लेख मिलता है। और ये किसके, ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग है, और चित्तौड़गढ़ दुर्ग के किसके, ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग कौन सा है? चित्तौड़ दुर्ग क्या है ये? चित्तौड़ दुर्ग है। के सात दरवाजे इस प्रकार से मैंने बताए थे प्यारे दोस्तों। तो ये यहाँ पर रावल रतन सिंह को बंदी बनाने का कार्य कौन करता है? अलाउद्दीन खिलजी। कहाँ ले जाता है? पाडन पोल, भैरव पोल, हनुमान पोल, गणेश पोल, जोड़वा पोल, लक्ष्मण पोल और अंतिम पोल कौन सा है चित्तौड़गढ़ दुर्ग का? वो राम पोल। तो इस तरीके से कहाँ ले जाता है वो? बंदी बनाकर कहाँ ले जाता है भाई? बंदी बनाकर कहाँ ले जाता है? दिल्ली ले जाता है। दिल्ली में कहा जाता है कि ये लगभग सोलह सौ डोलियां तैयार करवाता है। सोलह सौ डोलियां तैयार करके उसमें राजपूत योद्धाओं को बिठा देता है और अंत में दोनों सेनाओं के मध्य युद्ध होता है। युद्ध होने के साथ ही प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि कंडीशन ये होती है कि ये इस युद्ध में विजय हो जाता है। कौन? चित्तौड़गढ़ पर अधिकार हो जाता है। किसका, किसका अधिकार हो जाता है भाई? यहाँ पर किसका अधिकार हो जाता है? यहाँ तक हमने शायद बात कर ली थी ना, यहाँ तक बातें कर ली थी। उसके बाद नेक्स्ट बात करें, उसके बाद देखिएगा अब क्या कंडीशन होती है। ये जो जानकारी हमें मिलती है चित्तौड़गढ़ दुर्ग की से संबंधित जानकारी मिलती है, इस आक्रमण से संबंधित जो जानकारी मिलती है प्यारे साथियों, वो ध्यान रखना है आपको। क्या ध्यान रखना है? ध्यान ये रखना है कि इसका नाम क्या बदल कर कर देता है, खिजर खिजराबाद करता है। चित्तौड़गढ़ पर देखिएगा छब्बीस अगस्त उन्नीस तेरह सौ तीन को अलाउद्दीन खिलजी का चित्तौड़ पर अधिकार हो जाता है। अधिकार कर लेता है और यहाँ का अपने पुत्र खिजरका को नियुक्त कर देता है यहाँ पर का किलेदार। और किलेदार नियुक्त करने के बाद इसका नाम बदलकर इसी के नाम पर खिजराबाद कर देता है। क्या कर देता है? खिजराबाद कर देता है। कुछ समय पश्चात ये मानदेव सोनगरा को नियुक्त करता है यहाँ और दिल्ली चला जाता है। अमीर खुसरो की जो पुस्तक है खजाइन उल फतू से हमें इसकी जानकारी मिलती है, ठीक है। और यहाँ पर ये तीस हजार सैनिकों का कत्लेआम करवाता है अलाउद्दीन खिलजी। इस युद्ध के बाद कितने? तीस हजार सैनिकों का कत्लेआम अलाउद्दीन खिलजी करवाता है। अलाउद्दीन खिलजी कौन प्यारे दोस्तों? अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ में, चित्तौड़गढ़ दुर्ग में जब प्रवेश करता है, प्रवेश करता है तो इसे तो इसे पद्मिनी पद्मिनी कौन प्यारे दोस्तों, पद्मिनी पद्मिनी प्राप्त नहीं होती ही होती। इस कारण इस कारण यह कारण तीस हजार तीस हजार व्यक्तियों को व्यक्तियों को तीस हजार व्यक्तियों का हजार व्यक्तियों का कत्लेआम क्या करवा देता है भाई, कत्लेआम करवा देता है। कौन करवा देता है भाई? अलाउद्दीन खिलजी तीस हजार व्यक्तियों का कत्लेआम करवा देता है। कहां पर? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। कितने व्यक्तियों का? अर्थात चित्तौड़गढ़ दुर्ग में तीस हजार व्यक्तियों का कत्लेआम अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा करवा दिया जाता है। ये ध्यान रखना है आपको। जब प्रवेश करता है तो जब तक क्या है कि रानी पद्मिनी थी वो जोहर कर चुकी थी, और जोहर कर चुकी थी तो इसको प्राप्त नहीं होती। ये हाँ, रतन सिंह को मारकर दुर्ग में प्रवेश करता है, किसको प्राप्त करने के लिए? रानी पद्मिनी को, लेकिन इसे प्राप्त नहीं होती। तो इसे गुस्सा आता है, गुस्से में क्या करता है ये ये करता है प्यारे दोस्तों कि ये तीस हजार व्यक्तियों का कत्लेआम करवा देता है। अब किसका यहाँ पर अधिकार किसका हो जाता है भाई? खिजर खां का। अब ये खिजर खां कहाँ पर प्यारे दोस्तों? यहाँ पर गंभीरी नदी पर एक पुल का निर्माण करवाता है। खिजर खां कौन? खिजर खां गंभीरी नदी पर, गंभीरी नदी पर एक पुल, एक पुल का निर्माण निर्माण करवाता है। इसका निर्माण करवाता है, इसका निर्माण करवाता है, एक पुल का निर्माण करवाता है, जिसमें कहा जाता है क्या करता है ये प्यारे दोस्तों, जिसमें हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों के टुकड़े लगवाता है ये, जिसमें जिसमें हिंदू में हिंदू देवी देवताओं की प्रतिमाओं प्रतिमाओं के टुकड़े, हिंदू देवी देवताओं की प्रतिमाओं के टुकड़े लगवाता है लगवाता है। अर्थात ये पुल बनाया जाता है इसके द्वारा। तो कहा जाता है ये मूर्ति विरोधी था, तो इस कारण कहा जाता है कि सारी मूर्तियों को तोड़ के ये टुकड़ों को कहाँ लगवाता है, इस पुल के निर्माण में लगवाता है। कौन लगवाता है प्यारे दोस्तों? खिज्र खां। जब यहाँ पर अधिकार कर लेता है, अधिकार करने के बाद यहाँ पर इस स्थान पर किसका अधिकार हो जाता है? खिज्र खां का अधिकार हो जाता है। अलाउद्दीन का बेटा खिज्र खां यहाँ पर इन टुकड़े को कहाँ लगवाता है भाई? इन टुकड़ों को कहाँ लगवाता है? इन टुकड़ों को यहाँ पर, कहाँ पर? इस पुल के निर्माण में लगवाता है। कहाँ पर लगवाता है भाई? पुल के निर्माण में इन टुकड़ों को लगवाता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। अब कहा जाता है कि इसको ये यहाँ पर किसका यहाँ का जो प्रशासक नियुक्त करके जाता है, यानी कि ये कुछ समय पश्चात कहाँ चला जाता है भाई? दिल्ली चला जाता है। और दिल्ली चलाने के जाने के पश्चात क्या करता है यहाँ का प्रशासक, किसको? मालदेव सोनगरा को नियुक्त करके चला जाता है। तो नियुक्त करके चला जाता है, मालदेव सोनगरा को नियुक्त करके चला जाता है। चलिए थोड़ी सी और जानकारी ले लेते हैं। पुस्तकों की बात करें, यहाँ की जो जानकारी मिलती है तो यहाँ की जानकारी किस किस से मिलती है? इस, इस रतन सिंह की जानकारी की जो स्रोत है प्यारे दोस्तों, यहाँ से जानकारी किस किस पुस्तकों से मिलती है, किन किन से यहाँ की जानकारी मिलती है, कौन कौन सी पुस्तकों। एक तो अमीर खुसरो की खजाइन उल फतूह, ठीक है, इसके बारे में अपन कल भी बात कर चुके हैं। अमीर खुसरो की, अमीर खुसरो, इसकी प्यारे दोस्तों अमीर खुसरो, और इसकी रचना थी, इसकी रचना कौन है प्यारे दोस्तों? इसकी रचना है खजाइन उल फतूह। खजाइन की रचना कौन सी है? खजाइन, खजाइन, खजाइन उल, उल फतूह, कौन सी थी? खजाइन उल फतूह इसकी रचना मानी जाती है, जिससे हमें इस आक्रमण की जानकारी मिलती है। इसे तारीख ए अलाई भी कहते हैं। इसी खजाइन अल फतूह को, उल फतूह को क्या कहते हैं? इसे ही तारीख क्या कहते हैं भाई? तारीख, तारीख ए अलाई, अलाई भी कहते हैं। क्या कहते हैं? तारीख ए अलाई भी कहते हैं। इसी पुस्तक को क्या कहते हैं? तारीख ए अलाई भी कहते हैं खजाइन उल फतूह, जो अमीर खुसरो की पुस्तक है। और जानकारी कहाँ से मिलती है हमें? धाबाई या धाइबी पीर की दरगाह, जो पारसी लेख लिखा हुआ है यहाँ पर, उससे भी जानकारी धाइबी पीर की दरगाह से जानकारी मिलती है। कहाँ से मिलती है? धाइबी, धाइबी, धाई धायबी पीर की दरगाह, दरगाह से भी इसकी जानकारी मिलती है। इस आक्रमण की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है भाई? और धाइबी पीर की दरगाह से भी इसकी जानकारी मिलती है। ये फारसी लेख है, 1310 में लिखा गया है। इसके ये 1310 में लिखा गया है। ये क्या है? ये फारसी लेख है। कौन सा है? ये कौन सा लेख है भाई? ये फारसी लेख है। कौन सा लेख है? ये फारसी लेख है। कब लिखा गया? ये 1310 में लिखा गया। कब लिखा गया है भाई? 1310 में लिखा गया। यहाँ पर एक लेख प्राप्त होता है, यहाँ की एक पीर से, इस दाइबी पीर की दरगाह से एक लेख प्राप्त होता है जो फारसी लेख माना जाता है। 1310 में लिखा गया। इसमें कहा जाता है कि इसे ईश्वर का साया बताया गया, इसे इसे संसार का रक्षक बताया गया और इसी को सिकंदर शानी बताया गया। किसको? अब किसको बताया गया अभी? इसको अलाउद्दीन खिलजी को। इसके बारे में बात कर रखते हैं। इस लेख में क्या बताया गया? ईश्वर का साया। क्या बताया गया अलाउद्दीन खिलजी को? इसी लेख में क्या बताया गया? ईश्वर का साया। क्या? ईश्वर का साया, ईश्वर का साया बताया गया। क्या बताया? एक दूसरा इसमें ही बताया गया सिकंदर ए सानी की उपाधि दी गई। सिकंदर ए शानी, क्या? सिकंदर ए शानी की उपाधि दी गई। क्या कहा गया भाई? इसे सिकंदर ए शानी की उपाधि दी जाती है। और क्या दी जाती है? संसार का रक्षक। और क्या कहा गया इसे? संसार का रक्षक। किसको? अलाउद्दीन खिलजी को। संसार, संसार का रक्षक कहा गया। क्या कहा गया? रक्षक कहा गया। संसार का रक्षक कहा जाता है। ये सारी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? धाइबी पीर की दरगाह से हमें जानकारी मिलती है। राजस्थानी ख्यातों से भी इसकी जानकारी मिलती है। हेमरत्न सूरी की गोरा बादल री चौपाई, हेमरत्न सूरी की एक पुस्तक है। इसकी हेम रतन, हेमरतन सूरी, हेमरतन सूरी की एक रचना है। इसकी रचना कौन सी है? गोरा बादल री चौपाई। कौन सी है प्यारे दोस्तों? गोरा, गोरा बादल, गोरा बादल री चौपाई। कौन सी प्यारे दोस्तों? गोरा बादल री चौपाई। इससे भी यहाँ की जानकारी हमें मिलती है। हेमरत्न सूरी की रचना गोरा बादल की चौपाई से भी इसकी जानकारी मिलती है। सारी जानकारी किससे मिलती है अभी? यहाँ से मिलती है। अब कंडीशन क्या होती है? तो ये तो पूरा हो जाता है आपका रतन सिंह, ठीक है। इसके बाद हम बात करने जा रहे हैं अभी। अब आपने देखा था भाई यहाँ पर जो शाखा थी, एक शासक हुआ था अपना, कौन? कर्ण सिंह या रण सिंह। कौन हुआ था? रण सिंह या कर्ण सिंह जिसे कहा था, और उसके दो पुत्र हुए थे। कितने? देखिए वास्तव में देखा जाए कितने, किसकी बात करें? रण सिंह। किसकी?
रण सिंह की, की रण सिंह। और रण सिंह को क्या कहा गया? कर्ण सिंह। क्या कहा? कर्ण सिंह। और कर्ण सिंह इसी के दो पुत्र हुए थे। कितने पुत्र हुए थे इसके? दो पुत्र। कितने? दो पुत्र। दो पुत्रों की बात करें तो एक पुत्र इधर के पैर दोस्तों और एक पुत्र इधर। के दो पुत्र थे और दो पुत्र कौन कौन से? एक तो क्षेम सिंह, क्या था? एक तो क्षेम सिंह, कौन सा था? एक क्षेम सिंह। और एक इधर वाला कौन सा था? एक इधर वाला कौन सा था भाई? राहप। कौन था? राहप। इसने राणा शाखा की स्थापना की थी। किसकी? राणा शाखा की स्थापना की थी। कहां पर की थी? सिसोदा ठिकाने में। कहां? सिसोदा ठिकाने में। ठीक है, कहां पर? सिसोदा ठिकाने में। कहां पर? सिसोदा ठिकाने में। कहां पर की थी? राणा शाखा की स्थापना की थी सिसोदा ठिकाने में। और इसने कौन सी शाखा की स्थापना की थी भाई? इसने रावल शाखा की स्थापना। गुहिल वंश दो भागों में बट गया था ना, गुहिल वंश दो भागों में बट गया था। कौन सा? गुहिल वंश। कौन सा? गुहिल, गुहिल वंश। ठीक है, गुहिल वंश दो भागों में बट गया था। कितने भाग हुए थे? दो भाग। और इसने किसकी? इसने रावल शाखा की स्थापना की थी। कौन सी शाखा की स्थापना की थी भाई? इसने रावल शाखा की स्थापना की थी। और रावल शाखा का अंतिम शासक जो हमने देखा प्यारे दोस्तों वो कौन हुआ? रावल रतन सिंह। इससे पहले पहले और कौन कौन हुए थे इसकी हम जानकारी प्राप्त करें। इसके बाद यहाँ पर रावल शाखा का कौन हुआ है भाई? रावल शाखा का, रावल शाखा कहाँ पर थी? उधर तो कहाँ पर की थी? इधर चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर की थी रावल शाखा की स्थापना? चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर की थी भाई? रावल शाखा। और इसका अंतिम शासक कौन था? अंतिम शासक रावल शाखा शाखा का अंतिम, अंतिम शासक, अंतिम शासक कौन हुआ था? शासक हुआ था आपका रावल रतन सिंह। कौन हुआ था? रावल रतन सिंह। कौन हुआ? रावल रतन सिंह। और रावल रतन सिंह के बाद इस यहाँ पर कौन बन गया भाई? यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी। कौन? अलाउद्दीन, अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी। कौन? अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो गया। यहाँ पर किसका अधिकार हो गया? अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो गया। अलाउद्दीन खिलजी ने किसको नियुक्त किया था भाई? यहाँ पर खिज्र खां को। किसको नियुक्त किया था? खिज्र खां को। किसको नियुक्त किया था? अपने पुत्र खिज्र खां को नियुक्त किया था। किसको नियुक्त किया? अपने पुत्र खिज्र खां को यहाँ का शासक नियुक्त किया था। और शासक नियुक्त करने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, और ये खिज्र खां थोड़े दिन रुकता है यहाँ पर, और यहाँ का प्रशासक किसको नियुक्त कर देता है? ये भाई ये खिज्र खां थोड़े दिन यहाँ पर रहता है, अर्थात कुछ समय यहाँ रुकता है, अर्थात इसके बाद ये भी क्या करता है, यहाँ से कहाँ चला जाता है? दिल्ली चला जाता है। और किसको? मालदेव सोनगरा को नियुक्त कर जाता है। किसको? मालदेव सोनगरा को। किसको? मालदेव, किसको प्यारे दोस्तों? मालदेव सोनगरा को नियुक्त कर जाता है। किसको? मालदेव सोनगरा को नियुक्त कर जाता है। मालदेव सोनगरा को ये नियुक्त कर जाता है। नियुक्त करने के पश्चात क्या कंडीशन होती है भाई?
यहाँ पर मालदेव सोनगरा को नियुक्त कर देता है। कौन नियुक्त कर देता है? मालदेव सोनगरा को नियुक्त कर देता है खिजर खां। और कहां पर? दिल्ली चला जाता है। और दिल्ली चला जाने के बाद इसकी मृत्यु हो जाने के बाद यहाँ का जो नेक्स्ट शासक बनता है, मालदेव सोनगरा के बाद जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, वो बनवीर सोनगरा बनता है। कौन बनता है? बनवीर। कौन बनता है? बनवीर। कौन बनता है भाई? बनवीर सोनगरा। कौन बनता है? बनवीर सोनगरा यहाँ का शासक बनता है। कौन बनता है भाई? इसको जैसा कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? जैसा के नाम से भी मिलता है। क्या मिलता है इसका नाम? जैसा भी मिलता है। अब उधर बात करें तो ये तो यहां तक बनवीर सोनगरा तक चलती है। और बनवीर सोनगरा के पहले बात करें यहाँ पर सिसोदा का लक्ष्मण सिंह, और लक्ष्मण के बाद हरि सिंह, हरि सिंह का पुत्र होता है। हरि सिंह के बाद कहा जाता है यहाँ पर हमीर सिसोदिया होता है, हमीर सिंह सिसोदिया होता है। लक्ष्मण सिंह का यहाँ पर कौन प्यारे दोस्तों? यहाँ पर एक शासक हुआ है लक्ष्मण सिंह। कौन? लक्ष्मण, लक्ष्मण सिंह। कौन होता है? लक्ष्मण सिंह। के बाद राहप, राहप के बाद लक्ष्मण सिंह, लक्ष्मण सिंह के बाद यहाँ का जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों कौन बनता है? अर्थात इस शाखा को आगे बढ़ाने का कार्य किसने किया था? लक्ष्मण सिंह ने। और इसका लक्ष्मण सिंह का पुत्र था हरि सिंह, हरि सिंह का पुत्र था हमीर सिसोदिया। कौन था? हरि सिंह। यहाँ पर हरि सिंह होता है। कौन होता है? इसका पुत्र। इसका क्या है? ये पुत्र है, और इसका पुत्र है, और इसका पुत्र, इसका पुत्र और इसका पुत्र हरि सिंह का पुत्र होता है अपना हमीर। कौन? राणा हमीर। कौन होता है? राणा, राणा हमीर। कौन होता है? राणा हमीर सिसोदिया। और ये सिसोदिया क्योंकि सिसोदा ठिकाने के तो, तो ये सिसोदिया कहलाए, हमीर सिंह सिसोदिया कहलाए। क्या? राणा हमीर सिंह सिसोदिया क्या कहलाए? या राणा न लगाकर सिसोदिया भी लगा सकता हूं भाई, बात एक ही है ना, ठीक है। हमीर, हमीर सिंह सिसोदिया कौन प्यारे दोस्तों? सिसोदिया, हमीर सिंह सिसोदिया यहाँ का राजा बनता है। अब हमीर सिंह सिसोदिया कहा जाता है यहाँ का राजा बन जाता है। और राजा बनने के पश्चात क्या होता है प्यारे दोस्तों, अब कंडीशन ये आती है कि 1326 में कौन? ये हमीर सिंह सिसोदिया। कौन प्यारे दोस्तों? हमीर सिंह सिसोदिया कब इसके ऊपर आक्रमण करता है? किसके ऊपर आक्रमण करता है भाई? आक्रमण करता है। कब आक्रमण करता है? क्या करता है ये? आक्रमण करता है, ठीक है, आक्रमण करता है, ठीक है। और कब करता है ये? 1326 में। कब करता है भाई? 1326 में आक्रमण करता है। और आक्रमण करके किस पर, किस पर? चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। किस पर? चित्तौड़ पर, चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है? अधिकार कर लेता है। कौन? हमीर सिंह। किस पर अधिकार कर लेता है? हमीर सिंह सिसोदिया चित्तौड़ पर अधिकार, अधिकार कर लेता है। क्या कर लेता है भाई? चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। कौन कर लेता है भाई? चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। कौन? हमीर सिंह सिसोदिया। किसके ऊपर आक्रमण करता है? 1326 में। किसके ऊपर प्यारे दोस्तों? 1326 ईस्वी में बनवीर सोनगरा को पराजित करके, इसको पराजित करके किस पर? चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। अधिकार करने के पश्चात ये यहाँ पर सिसोदिया वंश की स्थापना कर देता है। कौन कर देता है भाई? सिसोदिया वंश की स्थापना कर देता है। कौन कर देता है? हमीर सिंह सिसोदिया। कौन कर देता है? तो ये पूरा जानकारी होनी चाहिए आपको। हमीर सिंह सिसोदिया ये एक बार यहाँ पर पुनः आक्रमण करता है, अर्थात इस पर चित्तौड़ पर अधिकार कर लेता है। कौन? हमीर सिंह सिसोदिया। यहाँ पर पूरे के पूरी डायग्राम देख रहे हैं आपको। इस रावल शाखा, रावल शाखा को चलते हुए कहाँ पर? चित्तौड़गढ़ में। चित्तौड़गढ़ का रावल शाखा का अंतिम शासक रावल रतन सिंह होता है। अलाउद्दीन खिलजी इसके ऊपर आक्रमण कर देता है। आक्रमण करने के बाद खिजर खां को नियुक्त करता है। खिजर खां के बाद मालदेव सोनगरा, मालदेव सोनगरा के बाद बनवीर सोनगरा, जिसको जैसा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जैसा भी कहा जाता है। और इस जैसा को पराजित करके कौन प्यारे दोस्तों? इस जैसा को पराजित करके, इस जैसा को पराजित करके कौन? यहाँ पर हमीर सिंह सिसोदिया। कौन? हमीर सिंह सिसोदिया जैसा को पराजित करता है, आक्रमण करता है। आक्रमण में ये पराजित होता है और चित्तौड़गढ़ पर अधिकार कर लेता है हमीर सिंह सिसोदिया। और यहाँ पर किसका वापस या पुनः यहाँ पर किसका अधिकार हो जाता है? सिसोदियाओं का अधिकार हो जाता है। किस पर? चित्तौड़गढ़ पर सिसोदियाओं का अधिकार हो जाता है। देखिएगा, अब बात करते हैं हमीर, हमीर सिंह सिसोदिया, सिसोदिया ये भी कहा जाता है इसको, या आपके पास राणा हमीर ये भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं आप? राणा हमीर, ये एक ही व्यक्ति के नाम है और इसी व्यक्ति को क्या कहते हैं? इसका शासनकाल माना जाता है प्यारे दोस्तों 1326 से। कब से प्यारे दोस्तों? 1326 में अधिकार करता है और 1364 तक ये रहता है। कब तक रहता है भाई? 1326 से 1364 तक रहता है। कहाँ का शासक बन जाता है ये? मेवाड़ का शासक बन जाता है। कहाँ का शासक बन जाता है भाई? मेवाड़ का शासक बन जाता है राणा हमीर या हमीर सिंह सिसोदिया। अब मेवाड़ का शासक बन जाता है। अब क्या कंडीशन होती है? कंडीशन ये होती है, इसे मेवाड़ का उद्धारक कहा जाता है। क्यों? क्या कहा जाता है इसे? मेवाड़, मेवाड़ का उद्धारक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेवाड़ का उद्धारक कहा जाता है, कहा जाता है। कि मेवाड़ में राणा शाखा की स्थापना या मेवाड़ में वापस गुहिल वंश को जिंदा करने वाला शासक माना जाता है, नहीं तो कहा जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा यहाँ के रावल शाखा को समाप्त कर दिया था और ये पुनः जीवित करता है। इस कारण इसे मेवाड़ का उद्धारक किसको कहा जाता है? राणा हमीर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है भाई? मेवाड़ का उद्धारक राणा हमीर को कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके पश्चात बात करें, यहां पर जो जानकारी मिलती है, एक सिंगोली का युद्ध होता है और सिंगोली का युद्ध कहां पर? बांसवाड़ा में पड़ता है प्यारे दोस्तों। ये तेरह सौ छत्तीस में होता है। कौन सा? सिंगोली का युद्ध। कौन सा? इसमें जानकारी जो मिलती है हमें, किसकी जानकारी मिलती है? तेरह सौ छब्बीस या सॉरी छत्तीस में जानकारी मिलती है कि यह किस किस के बीच होता है। दिल्ली का शासक था मोहम्मद बिन तुगलक। कौन भाई? मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली का शासक था और हमीर के बीच, किसके बीच होता है? हमीर सिंह के बीच दिल्ली का एक सिंगोली का युद्ध। कौन सा भाई? सिंगोली का युद्ध। यहां पर ध्यान से देखिएगा प्यारे दोस्तों, सिंगोली का युद्ध, सिंगोली का युद्ध ये कहां पर होता है? बांसवाड़ा में। कहां पर? बांसवाड़ा में। ये तेरह सौ छब्बीस छत्तीस में, तेरह सौ छत्तीस में होता है। कब होता है? तेरह सौ छत्तीस में। तेरह सौ छत्तीस में सिंगोली के युद्ध होता है। किस किस के बीच होता है प्यारे दोस्तों? ये होता है किस किस के बीच होता है? ये जो युद्ध होता है, ये युद्ध होता है दिल्ली का शासक कौन था भाई? दिल्ली का सुल्तान। इधर मेवाड़ का सुल्तान तो कौन था? मेवाड़ का तो था हमीर सिंह। कौन था? हमीर सिंह सिसोदिया या हमीर सिंह वर्सेज कौन था? दिल्ली का शासक था। कहाँ का भाई? दिल्ली का। कहाँ का? दिल्ली का शासक था मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था भाई? मोहम्मद बिन तुगलक के बीच ये युद्ध होता है। किसके बीच युद्ध होता है? मोहम्मद मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक के मध्य ये युद्ध होता है। और इस युद्ध में कहा जाता है कि हमीर इसको मोहम्मद बिन तुगलक को पराजित कर देता है। क्या कर देता है? यहां पर विजय कौन होता है? यहां पर विजय होता है हमीर। कौन होता है भाई? हमीर विजय हो जाता है। और विजय हो जाने के पश्चात कहा जाता है दिल्ली में भी डंका बजा देता है। कौन? राणा हमीर मोहम्मद बिन तुगलक को पराजित करता है और पराजित करके कहा जाता है दिल्ली वाले क्षेत्र पर भी अपना अधिकार जमा लेता है। कौन जमा लेता है भाई?
ये कौन जमा लेता है? राणा हमीर के द्वारा जमा लिया जाता है। ये महत्वपूर्ण युद्ध माना जाता है। और आपसे प्रश्न पूछा जाए कि मेवाड़ का कौन सा शासक ने दिल्ली को विजय किया था सर्वप्रथम, वो था आपका हमीर। कौन था भाई? हमीर के द्वारा इसको दिल्ली को विजय प्राप्त कर लिया गया था। इसके कुछ उपनाम भी मिलते हैं। उपनाम बात करें तो अभी एक तो मैं हमने देख ही लिया मेवाड़ का उद्धारक, तो दोबारा लिखते उपनाम किसकी बात करें? उपनाम, उपनाम की बात करें एक तो मेवाड़ का उद्धारक, किसका? मेवाड़ का उद्धारक, उद्धारक क्या कहा जाता है इसको? मेवाड़ का उद्धारक अर्थात दोबारा जीवन देने वाला या पुनर्निर्माण करने वाला क्या कहलाता है? मेवाड़ का उद्धारक। और चित्तौड़ में राणा शाखा का संस्थापक क्या, दूसरा क्या कहा जाता है इसे? चित्तौड़ में, कहां पर प्यारे दोस्तों? चित्तौड़गढ़ में, कहां पर? चित्तौड़गढ़ में राणा, किसका? राणा शाखा, राणा शाखा का, शाखा का संस्थापक, संस्थापक कहा जाता है किसको? राणा हमीर को कहा जाता है। चित्तौड़गढ़ में राणा शाखा का संस्थापक किसको माना जाता है भाई? राणा शाखा का संस्थापक जो माना जाता है प्यारे साथियों, वो माना जाता है किसको? राणा हमीर को माना जाता है। राणा शाखा का वास्तविक संस्थापक भी इसे कहा जाता है। और क्या कहा जाता है भाई? राणा शाखा का, कौन सी शाखा का? राणा शाखा का वास्तविक संस्थापक, वास्तविक, वास्तविक, वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक किसको कहा जाता है भाई? वास्तविक संस्थापक राणा हमीर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? वास्तविक संस्थापक किसको कहा जाता है? राणा हमीर को कहा जाता है, राणा हमीर को कहा जाता है। याद रखिएगा, राणा हमीर को राणा शाखा का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, याद रखिएगा। इसे और क्या क्या कहा जाता है? इसे उपाधियों की बात करें, किसकी उपाधियों की बात करें? राणा हमीर की उपाधियों की बात करें, देखिएगा उपाधियों की बात करें प्यारे दोस्तों, इसकी उपाधियां क्या, इसकी उपाधियों की बात करें, उपाधियां, उपाधियां, ठीक है, उपाधियों की बात करें तो उपाधियां कौन कौन सी इसके पास? सबसे पहले है जहां पर इसे विषम घाटी पंचानन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विषम घाटी, विषम घाटी, विषम घाटी पंचानन, पंचानन कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? इसे विषम घाटी पंचानन कहा जाता है। विषम घाटी पंचानंद कुंभ कुंभलगढ़ और की कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के अनुसार, सॉरी किसके अनुसार कहा जाता है? कुंभलगढ़, कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ की कीर्ति स्तंभ, कौन सी कीर्ति? कुंभलगढ़ की कीर्ति स्तंभ।
कुंभलगढ़ प्रशस्ति के अनुसार, प्रशस्ति में कहाँ कहा गया है इसे? विषम घाटी पंचानंद की संज्ञा दी जाती है कुंभलगढ़ प्रशस्ति में, या कुंभलगढ़ प्रशस्ति की बात करें या फिर बात करें कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में। इसे वीर राजा कुंभा की टीका में कहा गया है। क्या कहा गया है? इसे वीर, वीर राजा की उपाधि दी गई है। और ये कहाँ कहा गया है? कुंभा। किसकी? महाराणा कुंभा, कुंभा की टीका में, कुंभा की टीका में कहा गया। तो वीर राजा कहाँ कहा गया भाई? तो वीर राजा कहा गया कुंभा की टीका में। कुंभा की टीका में इसे क्या कहा गया? वीर राजा। टीका अर्थात टिप्पणी करते हैं कि बड़ी पुस्तक लिखी जाती है, उसके ऊपर छोटी पुस्तक उसको पढ़कर एक उसका सारांश या छोटी बुक या शॉर्ट नोट्स जिसे कहते हैं उसको टीका कहा जाता है प्यारे दोस्तों। और ये टीका कौन सी? रसिक प्रिया। कौन सी टीका थी? कुंभा की टीका थी रसिक प्रिया। कौन सी? रसिक, रसिक प्रिया। क्या नाम था इस टीका का? रसिक प्रिया में कहा गया है। कुंभा की टीका, कुंभा की टीका रसिक प्रिया में कहा गया है, ठीक है, कहा गया, ठीक है। इसका उल्लेख कहां पर किया गया है? इसकी जो वीर राजा कहां पर कहा गया इसको? कुंभा की एक टीका थी। कुंभा की टीका कौन? रसिक प्रिया। और रसिक प्रिया में क्या कहा गया? इसे वीर राजा की उपाधि से संबोधित किया गया है। किसको? राणा हमीर को। इसे प्रबल हिंदू राजा कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? प्रबल हिंदू राजा कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? प्रबल हिंदू राजा, प्रबल, प्रबल हिंदू, प्रबल हिंदू राजा कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? प्रबल हिंदू राजा कहा जाता है। ये कर्नल जेम्स टोड के द्वारा, किसके द्वारा? कर्नल जेम्स टोड के द्वारा। किसके द्वारा कहा गया? कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा कहा गया। इसे प्रबल हिंदू राजा किसके द्वारा कहा जाता है प्यारे दोस्तों? प्रबल हिंदू राजा कर्नल जेम्स टोड के द्वारा कहा जाता है। तो ये सारी उपाधियां किसकी है? ये राणा हम्मीर की उपाधियां देखने को मिलती है। किसकी उपाधियां देखने को मिलती है प्यारे दोस्तों? ये राणा हम्मीर की उपाधियां देखने को मिलती है। और ये विशेष रूप से आपको ध्यान भी रखनी है, ठीक है। ये मेवाड़ के इतिहास और मेवाड़ के इतिहास के अंतर्गत कहां तक पहुंच गए प्यारे दोस्तों हम? राणा हम्मीर तक। कहां पर पहुंच गए? राणा हम्मीर। और इसके बारे में तो जानकारी प्राप्त करें किस प्रकार से राणा हम्मीर शासक बना है वो देख लिया आपने। अर्थात यहाँ से रण सिंह अर्थात रावल रतन सिंह खत्म होता है, रावल रतन सिंह का अंत होता है। रावल रतन सिंह का अंत होने के बाद यहाँ पर चित्तौड़गढ़ पर अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो जाता है। खिलजी अपने पुत्र खिजर खां को नियुक्त करता है। खिजर खां मालदेव सोनगरा को नियुक्त करता है। मालदेव सोनगरा अपने पुत्र बनवीर सोनगरा को नियुक्त करता है। बनवीर सोनगरा के ऊपर कौन आक्रमण करता है? हमीर सिंह सिसोदिया आक्रमण करता है, जिसे राणा हमीर भी कहा जाता है। आक्रमण करता है 1326 में। 1326 में चित्तौड़गढ़ पर क्या कर लेता है? ये अधिकार कर लेता है। अधिकार कर लेने के पश्चात यहाँ पर क्या कंडीशन होती है? अमीर इसके अधिकार कर लेता है। अधिकार कर लेने के पश्चात किसकी, अर्थात यहाँ का शासक कौन बन जाता है? हमीर सिंह सिसोदिया या राणा हमीर बन जाता है। क्या? हमीर सिंह सिसोदिया या राणा हमीर कहा जाता है। यहाँ पर इसे मेवाड़ का उद्धारक कहा जाता है। सिंगोली का युद्ध होता है, कब होता है? बांसवाड़ा में होता है, 1336 में होता है, जिसमें मेवाड़ का हमीर सिंह और दिल्ली का कौन? मोहम्मद बिन तुगलक के बीच होता है, जिसमें कौन विजय होता है? यहाँ हमीर सिंह विजय होता है। और हमीर सिंह विजय होने के पश्चात प्यारे दोस्तों दिल्ली तक इसका अधिकार हो जाता है। दिल्ली को विजय प्राप्त करने वाला ये प्रथम शासक या मेवाड़ का शासक बन जाता है। प्यारे दोस्तों उपनाम की बात करें तो मेवाड़ का उद्धारक कहा जाता है, इससे चित्तौड़गढ़ का शाखा का संस्थापक कहा जाता है। और चित्तौड़गढ़ में राणा शाखा का संस्थापक है और राणा शाखा का वास्तविक संस्थापक किसका? राणा शाखा का वास्तविक संस्थापक भी यही माना जाता है। कौन माना जाता है भाई? हमीर सिंह सिसोदिया या फिर राणा हमीर कहा जाता है। इसकी उपाधियों की बात करें, विषम घाटी पंचानन कहा जाता है। विषम घाटी पंचानन इसे कुंभलगढ़ प्रशस्ति या कुंभलगढ़ की कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में कहा जाता है। और बात करें यहाँ पर वीर राजा, वीर राजा जो उपाधि दी जाती है महाराणा कुंभा ने दी गई। और महाराणा कुंभा इसका उल्लेख कहाँ पर करता है? इसका उल्लेख रसिक प्रिया, रसिक प्रिया एक टीका करता है, इस टीका में करता है उल्लेख, और तो यहाँ पर इसे एक उपाधि दी जाती है। प्रबल हिंदू राजा किसके द्वारा? कर्नल जेम्स टोड के द्वारा कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? प्रबल हिंदू राजा कहा जाता है कर्नल जेम्स टोड के द्वारा। तो ये जानकारी आपको हो जानी चाहिए भाई। ये कहां तक पहुंच गए अपन? राणा हमीर। इसके बाद बात करें, यहां, यहां पर बात करें, इसके बाद जो शासक बनेगा प्यारे दोस्तों चौसठ में राणा खेता बनता है। कौन बनता है? महाराणा खेता या राणा खेता। चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं, किसकी बात करने जा रहे हैं? चलिएगा महाराणा खेता कौन बनेगा भाई? महाराणा खेता। महाराणा खेता शासक कौन बनता है भाई? महाराणा खेता। यहाँ का मेवाड़ का नेक्स्ट जो शासक बनता है खेता, या इसको क्या कहते हैं? क्षेत्र सिंह। क्या कहते हैं भाई? क्षेत्र सिंह के नाम से भी संबोधित किया जाता है। और ये कब से कब तक यहाँ का शासक रहता है भाई? ये रहता है बयासी तक। कब रहता है? यानी कि चौसठ में उसकी मृत्यु होती है। इसका जो शासनकाल माना जाता है, इसका शासनकाल है प्यारे दोस्तों, तो वो देखिएगा कहाँ से कहाँ तक है, तेरह सौ।
तेरह सौ चौसठ से, तेरह सौ चौसठ से तेरह सौ बयासी तक। कब तक माना जाता है भाई? तेरह सौ चौसठ से तेरह सौ बयासी तक इसका शासनकाल माना जाता है। इसी को क्या कहते हैं? क्षेत्र सिंह। क्या कहते हैं हम? क्षेत्र, क्षेत्र सिंह भी कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं भाई? क्षेत्र सिंह के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहा जाता है इसी को? क्षेत्र सिंह कहा जाता है। चलेगा, नेक्स्ट बात करते हैं। खेता या क्षेत्र सिंह यहाँ का शासक बनता है और शेष शासक बनने के बाद बातें करते हैं। अब क्या कंडीशन होती है, ये दासी पुत्र, इसी के दासी पुत्र थे चाचा और मेरा, नाम सुना होगा, मोकल की हत्या की थी जिसने, इसी के दासी पुत्र थे। किसी के? इसी के एक दासी थी और उस दासी के क्या कौन थे? पुत्र थे। इसी के दासी पुत्र थे। कौन थे? के दासी पुत्र कौन थे भाई? चाचा और मेरा। कौन थे? चाचा और मेरा के दासी पुत्र थे ये चाचा और मेरा। इसी के क्षेत्र सिंह की दासी के पुत्र थे जो आगे चलकर मोकल की हत्या करेंगे। किसकी हत्या करेंगे? मोकल की हत्या करेंगे। वही चाचा मेरा जो मोकल की हत्या करते हैं, उसके बाद कुंभा शासक बने। ठीक है, राणा लाखा का पुत्र मोकल, और मोकल की हत्या करेंगे। अब देखिए यहाँ पर संबंध बात करें, संघर्ष बात करें, यहाँ पर देखिए क्या क्या सिचुएशन आती है। सिचुएशन ऐसी आती है, एक तरफ तो आपका कौन है? मेवाड़ है। क्या है? एक तरफ तो मेवाड़, कौन है भाई? यहाँ पर आपका ये मेवाड़ का साम्राज्य, पूरा का पूरा मेवाड़ का। तो प्यारे दोस्तों इस तरीके से आपका ये मेवाड़ का साम्राज्य, इधर मेवाड़, और मेवाड़ में कौन है भाई? मेवाड़ का जो शासक है वो कौन है? मेवाड़ का शासक है राणा, राणा खेता। कौन है? राणा खेता। और एक तरफ है बूंदी का साम्राज्य, इधर एक तरफ देखें यहाँ पर क्या है? बूंदी राज्य। कौन सा प्यारे दोस्तों? बूंदी राज्य। और इस बूंदी राज्य का कौन है शासक? यहाँ पर कहा जाता है लाल सिंह हाड़ा। कौन है यहाँ का? बूंदी का लाल सिंह हाड़ा। कौन है? बूंदी, बूंदी का कौन है? लाल सिंह, लाल सिंह हाड़ा। बूंदी में हाड़ा ही होंगे भाई, लाल सिंह हाड़ा बूंदी का। और यहाँ पर इसी के समय क्या है, संबंधों में खटास आने लगती है, मेवाड़ बूंदी का संघर्ष प्रारंभ होता है। और इधर देखिएगा जो नीचे मालवा का, और मालवा का जो शासक है दिलावर खां गोरी। कौन है भाई? दिलावर खां गोरी। ये कहाँ का शासक है? मालवा का। कहाँ है? इधर एमपी में नीचे चले जाएंगे और नीचे जाएंगे तो ये वाला क्षेत्र मालवा, कहाँ का? मालवा। कौन सा भाई? मालवा। यहाँ का शासित शासक है दिलावर खां गोरी, दिलावर खां गोरी यहाँ का शासक है। इसके मध्य यहाँ पर इसी समय इसके मध्य और इसके मध्य क्या होता है, मेवाड़ और हाड़ौती, हाड़ौती मतलब बूंदी, मेवाड़ और हाड़ौती के क्या संघर्ष या बूंदी का संघर्ष प्रारंभ होता है। क्या होता है? मेवाड़ व बूंदी का संघर्ष प्रारंभ होता है। क्या होता है भाई? संघर्ष प्रारंभ होता है इस समय। और इधर से मालवा के साथ भी इसका संघर्ष, मेवाड़ मालवा संघर्ष प्रारंभ होता है। इधर किसके साथ? मेवाड़ और मालवा के साथ संघर्ष प्रारंभ होता है। इधर किसके साथ बात करें प्यारे दोस्तों, यहाँ पर, यहाँ पर बात करें तो किसके साथ संघर्ष प्रारंभ होता है? मेवाड़ और मालवा के बीच। इधर इसके साथ मेवाड़, मेवाड़ व मालवा, मालवा के मध्य संघर्ष प्रारंभ होता है। क्या होता है? संघर्ष प्रारंभ होता है। ये संघर्ष प्रारंभ होता है इसी के समय। दो संघर्ष जो महत्वपूर्ण माने जाते हैं प्यारे दोस्तों, किसके समय प्रारंभ होते हैं? राणा खेता के समय या क्षेत्र सिंह के समय ये संघर्ष प्रारंभ होते हैं। अब क्या कंडीशन इसके बाद, वैसे इसको कोई सफलता नहीं मिलती है, लेकिन थोड़ा सा मुटाव होता है, लेकिन इसकी ज्यादा उपलब्धियां नहीं होती है। इसी का पुत्र राणा खेता का पुत्र जो शासक बनेगा नेक्स्ट, वो मेवाड़ में नेक्स्ट शासक बनेगा भाई। और मेवाड़ का जो नेक्स्ट शासक महाराणा, महाराणा लाखा, कौन बनेगा? राणा लाखा या लक्ष्य सिंह तो कहते हैं। इसका जो शासनकाल माना जाता है प्यारे दोस्तों, इसका शासनकाल तेरह सौ बयासी कब से प्रारंभ होता है? तेरह सौ बयासी से प्रारंभ होता है। और कहाँ तक चलता है? जहां तक मोकल शासक नहीं बनता। मोकल कब शासक बनता है भाई? चौदह सौ छब्बीस, हाँ, मोकल शासक चौदह सौ इक्कीस। कहाँ तक चलता है इसका? चौदह सौ इक्कीस तक। कहाँ तक शासनकाल चलता है इसका? चौदह सौ इक्कीस तक इसका शासनकाल चलता है। इसका शासनकाल चलता है प्यारे साथियों महाराणा लाखा। अब राणा लाखा बहुत इंपॉर्टेंट शासक माना जाता है भाई। यहाँ पर इंपॉर्टेंट कहें तो राणा लाखा की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? राणा लाखा की बात करने जा रहे हैं। थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा और पर गौर भी करिएगा, ठीक है। राणा लाखा और राणा लाखा के बारे में बातें करते हुए एक तो राणा लाखा के समय जावर की खाने निकाली गई थी, जो चांदी की खाने थी। कहां पर? उदयपुर में। कहाँ निकाली गई थी? जावर की खाने निकाली गई थी। और ये कहा जाता है मेवाड़ की आर्थिक दृष्टि से देखा जाए, आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो आर्थिक दृष्टि से उन्नति का काल माना जाता है। क्या माना जाता है इसका शासनकाल? इसका प्यारे दोस्तों मेवाड़ राणा लाखा का जो शासनकाल है, जो क्या माना जाता है आर्थिक दृष्टि से इसका, ठीक है, राणा लाखा का जो शासनकाल माना जाता है वो मेवाड़ के इतिहास का आर्थिक दृष्टि से सबसे उन्नति का काल माना जाता है। यार की गरीबी खत्म करने वाला, सीधी सी बात करें तो कहा जाता है गरीबी खत्म करने वाला मेवाड़ की आर्थिक उन्नति का काल माना जाता है। किसका शासनकाल? राणा लाखा का। मेवाड़, मेवाड़ की आर्थिक, मेवाड़ की आर्थिक उन्नति का काल माना जाता है। आर्थिक उन्नति, उन्नति का काल कहा जाता है। किसको? इसके राणा लाखा के शासन काल को। क्यों कहा जाता है भाई इस शासन काल को? इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसी के समय, इसी के समय क्या निकाली गई? जावर की खान। क्या? जावर की खाने निकाली गई। जावर की खाने निकाली गई। और जावर की खाने किसकी थी? ये कहां से निकाली गई? ये चांदी की खाने मिली थी। कहाँ? चांदी की खाने, जावर की खाने खोजी गई। ये किसकी थी? ये चांदी की खाने थी। किसकी? चांदी की खान थी। किसकी खान थी भाई? जावर कहाँ पर पड़ता है? ये उदयपुर में। कहाँ पर पड़ता है? उदयपुर में। कहाँ पड़ता है भाई? उदयपुर में जावर की खाने निकाली गई थी राणा लाखा के शासनकाल में। और ये मेवाड़ की उन्नति का काल माना जाता है। और यहाँ पर चांदी सस्ती हो गई थी। सस्ती हो जाएगी भाई, ज्यादा निकलेगी तो, है ना, खूब आभूषण वगैरह बनाकर पहने होंगे, ठीक है। और देखिएगा इसी के शासनकाल में ही निकाली गई। इसी के शासनकाल में और क्या काम हुआ? वैसे लड़ाई झगड़े वाला तो है नहीं, शांति प्रिय शासक था, कोई टेंशन नहीं है। इसी के शासनकाल में पिछोला झील का, किसका? पिछोला झील का निर्माण करवाया गया। किसका निर्माण करवाया गया? पिछोला। कौन सी? पिछोला झील। पिछोला झील का निर्माण हुआ। किसका? पिछोला झील का निर्माण। पिछोला झील का निर्माण इसी के शासनकाल में होता है। अब पिछोला झील की बात करें प्यारे साथियों तो कहा जाता है कि ये जो पिछोला झील है ये पिच्छू बंजारा है। किसके द्वारा? पिच्छू बंजारे या छीतर बंजारे के द्वारा। किसके द्वारा? एक तो नाम मिलता है क्या? पिच्छू पिछू या छीतर, छीतर बंजारे के द्वारा, बंजारे ये क्या थे, द्वारा करवाया गया, ठीक है। इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? इस पिछोला झील का निर्माण, पिछोला झील का निर्माण करवाया गया था पिच्छू या छीतर बंजारे के द्वारा। क्यों करवाया गया था? कहा जाता है कि प्यारे दोस्तों ये व्यापारी थे, बड़े समृद्ध व्यापारी थे और समृद्ध व्यापारी होने के साथ साथ कहा जाता है इसके दो बैल हुआ करते थे। ये व्यापार किया करता था, व्यापार करता था तो कहा जाता है कि यहाँ पर क्या था, व्यापार करने के लिए ये निकल कर जा रहा था इस क्षेत्र से, कौन से क्षेत्र से, उदयपुर वाले क्षेत्र से निकल कर जा रहा था। तो उस क्षेत्र में के पास दो बैल हुआ करते थे। कितने बैल? गाड़ी बैल से ही करते थे पहले भाई, बैल थे कितने, दो ही हुआ करते थे जिससे गाड़ी चल जाए, दो बैल थे। दोनों बैलों को लेकर और गाड़ी को लेकर कहाँ जा रहा था ये, व्यापार करने के लिए जा रहा था, यहाँ से निकलकर जा रहा था। ये बैल गाड़ी, ठीक है, ऐसे, और यहाँ पर बैल, बैल के बीच में ये इस तरीके से गाड़ी हुआ करती थी। ये बैल है ना, बैल बना दे और ये, ठीक है, ये बैलगाड़ी लेकर कहाँ जा रहा था, व्यापार करने के लिए जा रहा था भाई। ये गाड़ी के पहिए, गाड़ी के पहिए, इस तरीके से गाड़ी हुआ करती थी। और इस गाड़ी को लेकर कहाँ जा रहा था ये, कहाँ जा रहा था भाई, व्यापार करने के लिए जा रहा था। इस क्षेत्र से निकलकर जा रहा था। पहले इस क्षेत्र से जब निकलकर जा रहा था तो इसके एक बैल का नाम था उछोला। कौन सा था? उछोला। और एक का नाम था पिछोला। क्या था? पिछोला। इसका नाम, बैल का नाम, एक का नाम उछोला और एक का नाम पिछोला। और इसी दौरान जब ये निकल कर जा रहा था तो प्यास के कारण, और कहा जाता है यहाँ पर दलदल था, इस दलदल में ये बैल फंस जाते हैं। इस दलदल में क्या कर जाते हैं, दलदल में बैल फंस जाते हैं। और प्यास के कारण, किसके कारण? प्यास के कारण एक बैल की मृत्यु हो जाती है। कौन से बैल की? पिछोला बैल की। कौन से? पिछोला बैल की मृत्यु हो जाती है। इस पिछोला बैल की क्या हो जाती है भाई? मृत्यु हो जाती है। इस बैल की मृत्यु हो जाने के कारण प्यारे दोस्तों, इसकी याद में ये छीतर बंजारा या पीछू बंजारा एक झील का निर्माण करवाता है। यहाँ पर कौन सी झील का निर्माण करवाता है प्यारे दोस्तों? इस झील का निर्माण करवाता है। और इस झील को किस नाम से जानते हैं हम? पिछोला झील की। कौन सी? पिछोला झील के नाम से। इसका नाम इसी के नाम पर, पिछोला बैल के नाम पर पिछोला रखता है। क्या रखता है? पिछोला झील रख देता है। क्या रख देता है भाई? एक झील का निर्माण करवाया गया किसके द्वारा? पीछू बंजारे के द्वारा। क्यों करवाया गया? इसके दो बैल हुआ करते थे, एक पिछोला एक पिछोला। ये व्यापारी था, व्यापार किया करने के लिए जा रहा था, निकल कर जा रहा था, तो प्यास के कारण एक बैल की मृत्यु हो जाती है। क्योंकि प्यास के कारण मरा था, इस कारण उसने सोचा यहाँ के लोगों को पानी की व्यवस्था की जाए। तो कहा जाता है ये पानी की व्यवस्था के लिए यहाँ पर पिछोला बैल की याद में पिछोला झील का निर्माण करवा देता है। छीतर बंजारा कहें या पिच्छू बंजारा कहें, याद रखिएगा प्यारे दोस्तों, याद हो जाएगा। इसके पश्चात कहा जाता है इसी के समय, किसके समय ये भाई साहब थे, कौन? राणा लाखा जी। और राणा लाखा जी ने कहां पर ये बूंदी का संघर्ष प्रारंभ हुआ था आपका, इस बूंदी का संघर्ष प्रारंभ हुआ था भाई। और इस बूंदी के संघर्ष में कहा जाता है कि ये विजय प्राप्त हुई, ये बूंदी को विजय प्राप्त नहीं कर पा रहे थे। इसको बूंदी की विजय प्राप्त नहीं कर पा रहे थे, अर्थात बूंदी को विजय नहीं कर पा रहे थे, नहीं कर पा रहे तो ये नकली किले का निर्माण करवाते हैं। किसका? नकली किले का निर्माण करवाते हैं। किसका निर्माण करवाते हैं? बूंदी का एक किला बनवाते हैं। किसका निर्माण करवाते हैं भी? एक किले का निर्माण करवाते हैं। ये बड़ा सा दुर्ग का निर्माण करवाते हैं। क्या बनवाते हैं भी? बड़ा सा किला बनवाते हैं। क्या बनवाते हैं? बड़ा सा दुर्ग बनवाते हैं। कौन सा? ये दुर्ग है और इसके ये दरवाजे हैं। बड़ा सा दुर्ग का निर्माण करवाते हैं और बड़ा सा दुर्ग का निर्माण करवाने के पश्चात नकली किले का निर्माण करवाते हैं। ये बड़ी बड़ी दीवारें बनी हुई है इसकी दीवारें, ठीक है, बड़ी बड़ी दीवारें, दुर्ग की दीवारें बहुत विशाल विशाल होती है भाई। ये दीवारें बनी हुई है, ये दीवारें तरीके से दीवारें, ठीक है, इधर भी दीवारें बनी हुई है। ये दरवाजा है, दरवाजे में गेट लगे हुए हैं। अब क्या करते हैं भाई, ये नकली किले का निर्माण करवाते हैं। कौन करवाते हैं? ये बड़ा सा दरवाजा बनाया जाता है इसका। क्या बनाया जाता है? दरवाजा। इस दरवाजे से एक नकली किले का निर्माण, छोटा सा गढ़ी का निर्माण करवाता है। और कहा जाता है कि जब ये इसको बूंदी के किले को नहीं जीत पाता राणा लाखा, राणा लाखा जब नहीं जीत पाता तो कहा जाता है कि ये एक बार क्या प्रतिज्ञा कर लेता है कि जब तक मैं बूंदी के किले को नहीं जीतूंगा तब तक मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा। बावड़े है, सफलता तो मिल नहीं रही और क्या कर लेता है? प्रतिज्ञा कर लेता है। कौन? ये राणा लाखा। क्या प्रतिज्ञा कर लेता है? प्रतिज्ञा ये कर लेता है कि जब तक मैं अन्न जल न, सॉरी, जब तक बूंदी पर विजय प्राप्त नहीं कर लेता जब तक अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा, ऐसी प्रतिज्ञा कर लेता है। अब ऐसी प्रतिज्ञा कर लेता है तो भाई सबने सोचा, क्या सोचा कि ये तो बावड़े है कि मरवाएगा और बूंदी वाले से डोन है कि ये तो ज्यादा ठीक है ढीले सनम है और ढीले सनम को वैसे भी सफलता नहीं मिलती, और सफलता नहीं मिलती तो प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है? कंडीशन ये होती है कि यहां पर क्या करते हैं, ये एक नकली दुर्ग का निर्माण करवाते हैं। किसका? नकली किला, बूंदी का नकली किला बनवाते हैं। क्या बनवाते हैं? ये नकली किला बनवाते हैं। किसका? कौन सा? बूंदी का। कहाँ का? बूंदी का नकली, कौन सा नकली किला बनवाते हैं? क्या बनवाते हैं भाई? नकली किला बनवाते हैं। बूंदी का नकली किला बनवाते हैं और यह आक्रमण करने आता है। कौन? इसके ऊपर कौन आक्रमण करता है? बूंदी की विजय नहीं हो रही थी तो क्या करता है, ये नकली किले का निर्माण करवाते हैं और इस नकली किले पर कौन आक्रमण करता है? लाखा आक्रमण करता है। कौन आक्रमण करता है? लाखा आक्रमण करता है। और कहा जाता है इसकी सुरक्षा, इस नकली किले की सुरक्षा करते हुए कुंभाहाड़ा, कुंभाहाड़ा वीर गति को प्राप्त होता है। कौन? कुंभाहाड़ा। कौन प्राप्त होता है? कुंभाहाड़ा वीर गति को प्राप्त होता है। कुंभाहाड़ा वीर गति को प्राप्त होता है। ठीक है, कुंभाहाड़ा वीर गति को प्राप्त होता है। भाई नकली किले पर आक्रमण करेगा तो क्या करता है ये कि कोई कोई तो लड़ो जार उठी, कोई कोई तो लड़ो भाई, मैं किसके ऊपर लड़ाई करूंगा, किसके ऊपर चढ़ाई करूंगा। तो कहा जाता है ये कुंभाहाड़ा कहता है कि मैं दूंगा साथ, और ये युद्ध में लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त होता है। यहाँ पर राणा साका, राणा लाखा किसको, यहाँ पर नकली किले को जीत लेता है। तो वीर गति को कौन प्राप्त होता है भाई? बूंदी का कुंभाहाड़ा वीर गति को प्राप्त होता है। नकली किले को ये जीत लेता है और इसकी शर्त पूरी की जाती है, नहीं तो राणा लाखा की फाइल पहले ही सलट जाती। ठीक है, क्या होती है? पहले ही सलट जाती। अब कंडीशन क्या है? नकली किले पर ये विजय प्राप्त कर लेता है भाई। किसके ऊपर? नकली किले पर ये विजय प्राप्त करता है। ठीक है, नकली किले पर क्या करता है? लाखा, लाखा बूंदी के नकली किले पर, बूंदी के नकली किले पर पर विजय प्राप्त करता है, विजय प्राप्त करता है। क्या करता है अभी? विजय प्राप्त करता है। ये ड्रामेबाज भी शासक हुए हैं भैया, है ना। और ये नकली किला बनवाते हैं, कुंभाहाड़ा इस युद्ध में वीर गति को प्राप्त होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। आगे बात क्या कर रहे हैं भाई? आगे बात करें, यहां पर बात करने जा रहे हैं भाई, की बात करने जा रहे हैं, बात करने जा रहे हैं। चलिए तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर एक झील बनाते हैं सबसे पहले। ये आपकी क्या है, ठीक है, और ये क्या हो जाएगी, इस झील में नहीं भरे भाई, झील में पानी भर दो। ओहो, भर गया पानी झील में आ जाता है। और ये झील कौन सी होगी? ये झील होगी आपकी पिछोला झील। कौन सी भाई? पिछोला झील। ठीक है, कौन सी झील होगी आपकी?
ये है आपकी पिछोला झील, पिछोला झील। किसकी बात कर रहे हैं? पिछोला झील। और इस पिछोला झील की बात करें प्यारे दोस्तों, क्या क्या इसी झील के किनारे एक खाड़ा अर्थात नटनी का चबूतरा बना हुआ है। क्या इसी झील के किनारे यहां पर एक नटनी का चबूतरा बना हुआ है। क्या बना हुआ है? चबूतरा बना हुआ है। किसका? नटनी का चबूतरा बना हुआ है। क्या बना हुआ है भाई? ये नटनी का चबूतरा इस झील के किनारे बना हुआ है। क्या बना हुआ है? ये नटनी का चबूतरा। क्या है ये? नटनी का चबूतरा। क्या बना हुआ है यहाँ पर? गलकी नटनी। कौन सी नटनी थी भाई? गलकी नटनी का। कौन सी नटनी का? ये गलकी नटनी का चबूतरा है। कौन सी नटनी का? गलकी, गलकी नटनी का। कौन सी का है? गलकी नटनी का चबूतरा बना हुआ है। ठीक है, कौन सा चबूतरा? ये गलकी नटनी का चबूतरा बना हुआ है। और जिसके पास पीछे एक कहानी मानी जाती है प्यारे दोस्तों कि इसके शासनकाल में ये नटनी हुआ करती थी और नटनी इससे कुछ मांगती है। क्या मांगती है कि एक इधर से उधर रस्सी बंधवा दी जाती है दो पहाड़ियों के बीच, और नटनी से कहा जाता है कि इसके खेल को देखकर वो प्रभावित हो जाता है राणा लाखा, और पहाड़ियों के बीच में एक रस्सी बंधवा दी जाती है कि तू इन दोनों पहाड़ियों को इस रस्सी की सहायता से पार कर लेगी। तो कहा जाता है वो हाँ कर देती है। हाँ कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों वो पहाड़ियों को पार करनी करती है। करने के पश्चात कहा जाता है कि जब पार ही करने वाली थी तो ये ये उसके सामने शर्त रखती है। शर्त ये रखती है कि आप क्या दोगे मुझे, अगर इस पहाड़ी से मैं उस पहाड़ी पर इस रस्सी पर चलकर चली जाऊंगी तो आप क्या दोगे? तो ये कह देता है कि आधा साम्राज्य तेरे को दे दूंगा। क्या कह देता है ये? आधा साम्राज्य तेरे को दे दूंगा। तो ऐसा कहने के बाद जब नटनी ठीक है कि डन तो डन भाई, डन डना डन, और कहा जाता है कि ये चलना प्रारंभ करती है। कौन? नटनी एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी पर चलना प्रारंभ करती है। ये पहाड़ी और एक ये पहाड़ी, इसके बीच में एक रस्सी, और इस रस्सी पर कौन चलती है भाई? इस रस्सी पर ये नटनी गलकी चलने का कार्य करती है। और ये एक इस पहाड़ी से इस पहाड़ी पर आने ही वाली होती है, अर्थात इस जगह पर पहुंच जाती है। तो ये क्या करता है राणा लाखा कि मेरा साम्राज्य गया, तो उससे पहले इस रस्सी को ये कटवा देता है। क्या करवा देता है? कटवा देता है। ये बेचारी नटनी गिर जाती है। गिर जाने के बाद इस किनारे इसका चबूतरा बनवाता है, इसकी याद, इसकी याद में, इस नटनी गलकी की याद में बनवाता है। ठीक है, याद रह जाएगा। अब कहा जाता है इसी के पास नटनी का चबूतरा है जो महाराणा लाखा द्वारा निर्माण करवाया गया था। इसका निर्माण किसके द्वारा? लाखा के। इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया? निर्माण की बात करें तो इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया भाई? लाखा के द्वारा। किसके द्वारा? राणा लाखा के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। ये ध्यान रखना है।
नटनी गलकी का चबूतरा यहाँ पर बना हुआ है। इसका निर्माण राणा लाखा के द्वारा करवाया जाता है। याद रह जाएगा भाई, याद रखना। और बात करें, और बात करें, क्या बात करते हैं भाई, यहाँ पर, कहाँ पर, इसी झील में, इसी झील में मंदिर बना हुआ है। कौन सा? यहाँ पर एक मंदिर बना हुआ है भाई। कौन सा मंदिर बना हुआ है? यहाँ पर मंदिर बना हुआ है। कौन सा मंदिर बना हुआ है? या महल बना हुआ है भाई। मंदिर क्या महल बना हुआ है? मंदिर की तरह ही ये महल बना हुआ है। इस मंदिर को किस नाम से जानते हैं? जग मंदिर के नाम से जानते हैं। एक महल है, क्या कहते हैं इस मंदिर को? जग मंदिर के नाम से जानते हैं। क्या है वैसे तो एक महल है ये। क्या है प्यारे दोस्तों? एक महल है। क्या है ये? महल है। और ये महल किसके नाम से जाना जाता है? इस प्रकार का ये महल बना हुआ, एक बहुत विशाल महल बना हुआ है। इसे क्या नाम दिया जाता है? इस महल को जग मंदिर। कौन सा? जग मंदिर नाम दिया जाता है। कौन सा मंदिर? क्या नाम दिया जाता है? जग मंदिर। जग, जग मंदिर। कौन सा महल है ये? जग मंदिर महल बना हुआ है। यहाँ पर जग मंदिर महल बना हुआ है। किस झील में? इस पिछोला झील। इस पिछोला झील में जग मंदिर महल बना हुआ है। याद रखना, क्या ये महल है भाई? जग मंदिर महल बना हुआ है, जिसके बारे में कहा जाता है इस महल का निर्माण कर्ण सिंह ने प्रारंभ किया था। इसका निर्माण किसने प्रारंभ किया था? कर्ण सिंह ने। इसका, इस महल का जो निर्माण प्रारंभ करता है भाई कौन था? कर्ण सिंह। कौन था? कर्ण सिंह। इस महल का निर्माण जो प्रारंभ किया था, इस महल का निर्माण, निर्माण किसने प्रारंभ किया था? कर्ण सिंह ने। किसने? कर्ण सिंह ने प्रारंभ किया था, जो इस पिछोला झील में बना हुआ है। जो पिछोला झील में जो महल बना हुआ है, इसका निर्माण प्रारंभ किया था कर्ण सिंह के द्वारा। इसका पूर्ण निर्माण, इसका पूर्ण निर्माण की बात करें, इसका पूर्ण निर्माण, क्या? पूर्ण निर्माण, और इसका पूर्ण निर्माण करवाया जाता है जगत सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? जगत सिंह के द्वारा करवाया जाता है। किसके द्वारा करवाया जाता है भाई? जगत सिंह के द्वारा इसका पूर्ण निर्माण करवाया जाता है। किसके द्वारा करवाया जाता है भाई? जगत सिंह के द्वारा इसका पूर्ण निर्माण, अर्थात वास्तविक जो स्वरूप देखने को मिलता है वो जगत सिंह के द्वारा करवाया जाता है। कहा जाता है शाहजहां ने इसमें शरण ली थी, और कहा जाता है गफूर बाबा की मजार बनी हुई है यहाँ पर। क्या? शाहजहां ने इसमें शरण ली थी। किसने? शाहजहां ने इसमें शरण ली थी। शाहजहां ने, शाहजहां ने, शाहजहां ने इसमें शरण ली थी, इसमें शरण ली थी। क्या ली थी? शाहजहां ने इसमें शरण ली थी, याद रखिएगा। और यहाँ पर ही, और यहाँ पर क्या बनवाई थी? गफूर बाबा की मजार। कौन सी? गफूर बाबा की मजार, बाबा की मजार बनवाई थी। क्या बनवाई थी? गफूर बाबा की मजार बनवाई। शाहजहां ने यहाँ पर शरण ली थी। शरण लेने के बाद क्या बनवाए थे यहाँ पर? गफूर बाबा की मजार बनवाई थी। और और बात करें इसी मंदिर में, किस मंदिर की बात करें प्यारे दोस्तों? इस जग मंदिर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान, कब प्यारे दोस्तों? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान, क्रांति के दौरान दौरान किसने? स्वरूप सिंह, जो मेवाड़ का शासक था स्वरूप सिंह, उस स्वरूप सिंह के द्वारा अंग्रेजों को क्या दी थी? शरण दी थी। चालीस अंग्रेजों को शरण दी थी। दौरान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान अंग्रेजों को इसमें स्वरूप सिंह ने शरण दी थी। स्वरूप सिंह ने, स्वरूप सिंह ने अंग्रेजों को शरण दी थी। क्या दी थी? अंग्रेजों को शरण दी थी। क्या दी थी भाई? शरण दी। इसी में, इसमें क्या दी थी? इसी की बात कर रहे हैं हम। पूरी की पूरी बातें किसके बारे में कर रहे हैं? इस जग मंदिर के बारे में कर रहे हैं। और ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान ये अंग्रेज कहाँ के थे? अंग्रेज कहाँ के थे? नीमच के छावनी की। कहाँ के थे? नीमच छावनी से भागे हुए थे। ये नीमच छावनी के थे। कहाँ के थे ये? नीमच छावनी के थे। नीमच छावनी के थे। कहाँ से आए थे ये भागकर? नीमच छावनी से आए थे। डुंगला ग्राम, डुंगला गांव में नीमच छावनी में विद्रोह या नीमच छावनी में विद्रोह होने के पश्चात कहाँ पर? डुंगला गांव में, चित्तौड़गढ़ के डुंगला गांव में ये शरण लेते हैं। शरण लेने के पश्चात वहां पर स्वरूप सिंह के द्वारा सावर्स को भेजा जाता है। सावर्स इसको यहाँ से अंग्रेजों को, चालीस अंग्रेजों को निकाल कर लाता है, उनके बीवी बच्चों को निकाल कर लाता है। और ये स्वरूप सिंह कहाँ पर उनको जग मंदिर में रखता है। कहाँ पर रखता है भाई? जग मंदिर में शरण देता है। इस मंदिर में इनको द्वारा शरण दी गई थी, याद रखिएगा। ठीक है, ये सारी चीजें याद रह जाएगी। एक बना हुआ है यहाँ पर जग निवास महल। क्या बना हुआ है भाई? एक जो महल बना हुआ है इसी झील में। कौन सा महल बना हुआ है यहाँ पर? जग निवास महल। कौन सा महल बना हुआ है यहाँ पर? एक जो महल बना हुआ है प्यारे दोस्तों वो बना हुआ है जगनिवास महल। कौन सा महल यहाँ पर? जग निवास महल। कौन सा? जगनिवास, जग निवास, जगनिवास महल। कौन सा महल बना हुआ है? जगनिवास महल बना है। दूसरा महल जो है यहाँ पर कौन सा बना हुआ है? इसी झील में। कौन सी झील में? जगनिवास। एक तो जग मंदिर है, एक जगनिवास है। और जग निवास महल का जो निर्माण करवाया जाता है प्यारे दोस्तों, ये किसके द्वारा करवाया जाता है? ये करवाया जाता है जगत सिंह द्वितीय के द्वारा। किसके द्वारा करवाया जाता है भाई? जगत सिंह द्वितीय के द्वारा करवाया जाता है जगनिवास महल का निर्माण किसके द्वारा? और के कहां पर इसका निर्माण की बात कर लेते हैं। इसका जो निर्माण करवाया गया, निर्माण ये किस झील में? पिछोला झील में। ये कौन सी झील है? पिछोला झील। निर्माण का निर्माण जो करवाया गया जगत सिंह, किसके द्वारा? जगत सिंह। और जग, जगत सिंह, जगत सिंह कौन सा? सेकंड वाला, जगत सिंह सेकंड के द्वारा इसका निर्माण। इसका अन्य नाम, अन्य नाम की बात करें, अन्य नाम तो इसको किस नाम से जानते हैं? लेक पैलेस के नाम से, लेक पैलेस के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? लेक पैलेस के नाम से भी जानते हैं। क्या नाम से जानते हैं इसको? जगनिवास महल को लेक पैलेस के नाम से भी जानते हैं। और ये कहाँ पर बना हुआ है? ये भी पिछोला झील के अंदर ही बना हुआ है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और कहा जाता है कि यहाँ पर एक सिटी पैलेस या राजमहल बना हुआ है। कहाँ पर? इसी झील के किनारे। ये तो अंदर है, इस झील के किनारे क्या बना हुआ है? लेक पैलेस। तो ये हो गया, एक सिटी पैलेस बना हुआ है यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट एक और बात करते हैं। और यहाँ पर क्या बना हुआ है भाई? इसी झील के किनारे, इसी झील के किनारे बना हुआ है। चलिए एक महल और बना हुआ है इस झील के किनारे, इस झील के किनारे एक महल और बना हुआ है। हम बात करें एक महल है ये, ये कौन सा? ये महल बना हुआ है सिटी पैलेस जिसे कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? सिटी पैलेस के नाम से एक महल बना हुआ है यहाँ पर, ठीक है, जिसका वास्तविक रूप से देखा जाए तो राजमहल भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? सिटी पैलेस, सिटी पैलेस क्या कहते हैं? City palace. और इसको क्या कहते हैं? और राजमहल क्या कहते हैं भाई? राजमहल भी कहकर संबोधित करते हैं। इसी को सिटी पैलेस को ही राजमहल भी कहते हैं, याद रखिएगा। अब कंडीशन क्या होती है प्यारे साथियों, यहाँ पर जो समझ में आता है वो महाराणा उदय सिंह के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। क्या? महाराणा उदय सिंह के द्वारा, किसके द्वारा इसका निर्माण करवाया गया? इसका निर्माण, निर्माण की बात करें, इसका निर्माण करवाया गया उदय सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? उदय सिंह के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। और देखिए इतिहासकार, इतिहासकार फर्ग्यूसन ने इसे क्या कहा गया? उदय सिंह ने इसका निर्माण करवाया, विंडसर की संज्ञा दी है। फर्ग्यूसन ने इसे क्या कहा गया? राजस्थान का विंडसर महल कहा गया। क्या कहा गया भाई? राजस्थान का विंडसर महल कहा गया। किसने? फर्ग्यूसन ने, फर्ग्यूसन ने, फर्ग्यूसन ने इसे क्या कहा गया? राजस्थान, राजस्थान, राजस्थान का विंडसर, विंडसर महल कहा। क्या कहा इसने? इतिहासकार फर्ग्यूसन ने इसको सिटी पैलेस या राजमहल को क्या कहा गया, जो इस झील के किनारे बना हुआ है, इसे कहा गया भाई, इसे सिटी पैलेस को क्या कहा गया? राजस्थान के विंडसर महल की संज्ञा दी गई। और बात करें यहाँ पर एक मंदिर बना हुआ है जिसके बारे में कहा जाता है यहाँ पर जगदीश मंदिर। जगदीश मंदिर कहाँ पर है बना हुआ है? कैलाशपुरी उदयपुर में बना हुआ है। क्या? कैलाशपुरी उदयपुर में जगदीश मंदिर बना हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं, एक मंदिर बना हुआ है। कौन सा मंदिर बना हुआ है? एक मंदिर बना हुआ है भाई। कौन सा मंदिर है? यहाँ पर कैलाशपुरी उदयपुर में एक मंदिर बना हुआ है। ये मंदिर है, मंदिर, और इसको क्या कहते हैं? जग मंदिर। कौन सा? यहाँ पर कैलाशपुरी उदयपुर में कौन सा? जगन्नाथ मंदिर। कौन सा मंदिर बना हुआ है? जगन्नाथ मंदिर। जगन्नाथ मंदिर बना हुआ है। कौन सा मंदिर भाई? जगन्नाथ मंदिर बना हुआ है। ये कहाँ पर है? कैलाशपुरी उदयपुर में। कहाँ पर बना हुआ है? कैलाशपुरी। कहाँ पर बना हुआ है भाई? कैलाशपुरी। कहाँ? कैलाश, कैलाशपुरी। और कैलाशपुरी कहाँ पर पड़ता है? उदयपुर में। उदयपुर में, कैलाशपुरी उदयपुर में कहा जाता है। ये मंदिर बना हुआ है। और इसके बारे में क्या कहा जाता है प्यारे साथियों, यहाँ पर जो जानकारी मिलती है, इसका निर्माण, इसे सपनों का मंदिर भी कहते हैं। इस जगन्नाथ मंदिर को क्या कहते हैं? सपनों का मंदिर भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? इसको ही हम सपनों का मंदिर भी क्या कहते हैं? सपनों का मंदिर कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? सपनों का मंदिर भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? सपनों का मंदिर कहते हैं। और अगर देखें तो कहा जाता है कि यहाँ पर क्या देख देखो मिलता है, ये पंच पंचायतन शैली में निर्मित है। इसका निर्माण जगत सिंह फर्स्ट के द्वारा करवाया गया। किसके द्वारा करवाया गया? जगत सिंह फर्स्ट के द्वारा करवाया गया। और यहाँ पर जो जगन्नाथ प्रशस्ति लिखी हुई है उसकी भी जानकारी हमें मिलती है। इसके द्वारा इसका निर्माण की बात करें, इसका निर्माण किसने करवाया? जगत सिंह फर्स्ट ने। किसने करवाया भाई? जगत सिंह प्रथम ने करवाया। और यहाँ से क्या मोर जानकारी मिलती है? इसे सपनों का मंदिर कहते हैं। इसे सपनों का मंदिर क्यों कहते हैं? क्योंकि कहा जाता है कि इसे जगन्नाथ मंदिर कैलाशपुरी उदयपुर में ही स्थित है। ये सपनों का मंदिर कहा जाता है। ठीक है, याद रखना। इस यहाँ पर एक जगन्नाथ प्रशस्ति लगी हुई है जिसके बारे में हमें और क्या जानकारी मिलती है, अलग अलग जानकारी मिलती है। तो ये राणा लाखा का शासनकाल है भाई। और थोड़ा सा मैंने अलग से ये मंदिर वगैरह है, थोड़ा एक्स्ट्रा चीजें बता दी है। नेक्स्ट बातें करते हैं। तो आज का तो प्यारे दोस्तों आज के लिए इतना ही काफी, और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट जुनून के साथ, नए जुनून, नए उत्साह, नई उमंग के साथ। तो जुड़े रहिए प्यारे दोस्तों D.J. Sir क्लासेज के साथ। मैं मदन मोहन आपको हिस्ट्री लेकर पढ़ाता रहूंगा और बड़े आनंद के साथ पढ़ाता रहूंगा। प्यारे दोस्तों आज के लिए इतना ही काफी। नमस्कार प्यारे दोस्तों, जय श्री राम।